हेलो लर्नर्स, मैं डॉक्टर इतुबक्षी, डियलेड के सत्र में आपका हार्दिक स्वागत है, आज जिस विशे पर हम चर्चा करेंगे वह है पर्यावरन अध्यन के अंकलन उपकरन, विशेश्टाएं और चैन के आधार, प्रिय चात्र चात्राओ, पर्यावरन अध्यन के आपकलन उपकरन की जब हम बात करेंगे, तो ये आपकलन उपकरन बाकी अध्यनों से अलग किस तरह से हैं, इसके बारे में हम विस्तार से बढ़ेंगे, और इसमें हम आपकलन उपकरनों की विशेश्टाएं, और इसको चैन किस तरह से किया जाता है, इसके बारे में विस् प्रतेक बच्चा अपनी उपलब्धी को प्राप्ट करने के लिए कितना अच्छा प्रदर्शन कर सकता है और इसी के साथ आगे सुधार सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक प्रक्रिया प्रदान करता है तो प्रिये चातर चात्राओं कहने का तात्पर ये है कि सारा का सारा हमें जो ध्यान देना है वो इस बात पे देना है कि बच्चा अपनी उपलब्धी और अच्छा प्रदर्शन और आगे सुधार सुनिश्चित करना ये अंकलन के बहुत ही विशेश बिंदू हैं जिन पे हम में ध्यान देना है अभी अगर हम और थोड़ा सा इसको ध्यान से सोचें तो ईविएस जिसको पर्यावरन शिक्षन भी कहते हैं इसके सीखने के उदेशियों में संगनात्मक भावनात्मक और मनोवग्यानिक ये तीन तथ्य शामिल हैं और इसलिए अंकलन के लिए कई आकल भी ढंक से क्या-क्या तरीके जो हैं वो अपनाए जा सकते हैं और इस्तेमाल किये जा सकते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे कि आकलन की परिभाशा परिभाशा से पहले हमें ये जानना बहुत जरूरी है कि उदेश्य क्या है उदेश्य है बच्चों की अभिव्यति शम्ता और अनुभूति आदी का मापन करना शम्ता जो कि बच्चों के अंदर पहले से ही चिपी होती है ये जो आज की हमारी शिक्षा है आज तक की हमारी जो शिक्षा रही है वो शम्ता को बाहर निकालने में सक्षम नहीं रही है जबकि शिक्षा का सही अर्थ तो था अपना जो एक संक्षिप्त प्रक्रिया है और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो ये एक वियापक प्रक्रिया है जिसके बारे में बहुत ही अच्छी तरह से एक शिक्षक के ओपर बहुत बड़ा दाइत्व है इसको अच्छी तरह से इस चीज को सोचने में कि हम आंकलन करें बच्चों क तो किस थरह से करें सीसी रोस के अनुसार अंकलन का प्रयोग बच्चे के संपून व्यक्तित्व तथा किसी की समूची स्थितियों की जांच प्रक्रिया के लिए किया जाता है कवालेन और हन्ना के अनुसार विद्याले में हुए छात्र के व्यवहार परिवर्तन के संबन्द में प्रद्यत के संकलन तथा उनकी व्याख्या करने की प्रक्रिया को अंकलन कहते हैं व्यवहार परिवर्तन ध्यान दीजेगा इस बात पर कि शिक्षा का जो धदे है शिक्षा का जो मुख्य लक्षे है वो है अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन यह आमतोर पर सहमती है कि पर्यावरन शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो मनुश्यों में और वातावरन वातावरन जो की प्राकृतिक है, मानव निर्मित है, सांस्कृतिक है, टेक्नोलोजिकल है इसके आपसी संबंध में जागरुकता और समझ को पैदा करता है पर्यावरन शिक्षा ग्यान, मूले और द्रिष्टी कौन से संबंधित है और इसका उदेश्य जिम्मेदार पर्यावरन वेवहार पैदा करना है हमारे तीन जो उदेश्य शिक्षा के हैं ग्यान, मूले और द्रिष्टी कौन इन तीनों चीजों का परियावरन शिक्षा में बहुत ही महत्व है और जब भी हम आकलन उपकरन बनाते हैं परियावरन शिक्षा को देखने के लिए तो इन तीनों मूल्यों को उजागर करना एक शिक्षा की जिम्मेदारी है अभी हम जानेंगे कि लक्षे क्या है परियावरन शिक्षा का लक्षे जो है वो युवाओं को परियावरन सरंक्षन में जुनून जगाना अब मैं युवाओं की बात क्यों कर रही हूँ क्योंकि आने वाले कुछ सालों में भारत एक ऐसा देश बन जाएगा प्रिये बच्चों जिसमें की पूरी विश्व के मुकाबले में भारत में सबसे जादा युवा होने वाले हैं कहने का आर्थ ये है कि मेरा भारत महान, मेरा भारत जवान बन जाएगा तो इसलिए युवाँ में युवक युवतियों में पर्यावरन सरक्शन में जुनून जगाना ये इसका बहुत बड़ा लग्षचे है पर्यावरन जाग रुकता, ग्यान और समझ को बढ़ावा देना युवा लोगों के विक्तित को बढ़ावा देना और उनके व्यक्तिगत विकास को आगे बढ़ाना ये हमारे लक्षे हैं मोटे तोर पर पर्यावरन शिक्षा के अब अगर एक शिक्षक के रूप में मैं बात करती हूँ तो आकलन उपकरनों के फाइदे और सीमाएं हमें बहुत ही अच्छे से पता होनी चाहिए चुँकि EVS पर्यावरन शिक्षन जो है वो जीवन कौशल से संबंधित है इसलिए शिक्षकों को लगातार समय की मांग के मुताबिक अंकलन उपकरनों को विक्सित करने का निरंतर प्रियास करते रहना चाहिए अब कुछ प्रासंगिक अंकलन उपकरनों की अगर मैं बात करती हूँ तो वो हैं अवलोकन, observation, अनुसूची, checklist, rating पैमाने, audio-visual recording उपकरन तो प्रिये बच्चों ये जो अंकलन के उपकरन है ये पर्यावरन शिक्षा में जब हम इनको प्रयोग करते हैं तो हम इनका अंकलन बच्चों का बहुत अच्छे से कर पाते हैं अंकलन करने के दो मुखे उदेश्या हैं जिसमें से एक है योगात्मक ये योगात्मक अंकलन जो होता है जिसको हम summative assessment भी कहते हैं पीछे मुड़कर देखता है और जो पहले से सीखा गया है उसका निरने करता है ये समानेता परिक्षाओं के स्वरूप में आयोजित किया जाता है जहां विद्यार्थियों को परिक्षा में प्रशनों के प्रति उनकी उपलब्धियों को बताएगे श्रेनी करत क्षेतर दिये जाते हैं और उनके परिमानों की रिपोर्टिंग की जाती है तो जो अंत में परिक्षा ली जाती है योगात्मक आकलन वो होता है जो कि हम पूरे साल में बच्चों ने क्या किया है उसको जब हम देखते हैं उसका आंकलन करते हैं वो योगात्मक आकलन कहलाता है दूसरा अदेश्य जो है वो है निर्मान आतमक जो कि पूरा साल भर पूरे सत्र भर बच्चों का चलता रहता है और जिसका स्वरूप जो है अनॉपचारिक और नदानिक होता है नदानिक निदान देना बच्चों को remedial जो है कुछ चीजें ऐसी प्रदान करना कि उनकी शिक्षा में जो है वो निदान किया जा सके शिक्षक उन्हें शिक्षन की प्रिक्रिया के अंग के रूप में उप्योग करते हैं उधारन के लिए यह पता लगाने के लिए प्रश्न पूछने का इस्तेमाल किया जाता है कि क्या विद्यार्थी ने किसी चीज को समझा है या नहीं इस अंकलन के परिनामों को फिर अगले शिक्षन अनुभव को बदलने के लिए उप्योग किया जाता है तो मोटे दोर पर हम इसे निगरानी और फीड़बैक इस अंकलन का बहुत ही जरूरी हिस्सा समझ सकते हैं कुछ आवश्यक पहलूं पर भी जरूर बात करना चाहूंगी प्रियचात्रों जो आवश्यक पहलूं है जब भी हम अंकलन उपकरन के बारे में बात करते हैं तो तीन आवश्यक पहलू इसके आते हैं पढ़ाने से पहले पढ़ाते समय और पढ़ाने के बाद तो जब पढ़ाने से पहले की बात करें तो एक शिक्षक के उपर बहुत बड़ा दायित्व है कि वो पढ़ाने से पहले अंकलन क्या करना है, किस तरह से उसको करना है और बच्चे में क्या प्रदी भाएं हैं उसको जानने की कोशिश करे पढ़ाने से पहले अंकलन से आपको यह जानने में मदद मिलती है कि विद्यार्थी क्या जानते हैं और पढ़ाने से पहले क्या करसकते हैं यह आधार रेखा निर्धारित करता है और आपको अपनी शिक्षक योजना तय्यार करने में बहुत ही सहायता करता है पढ़ाते समय दूसरा जो इसका आवश्क पहलू है वो है पढ़ाते समय प्रिये चातरों कक्षा में पढ़ाते समय अंकलन करने में ये देखना शामिल है कि क्या विद्यार्थी सीख रहे हैं और उनमें सुधार हो रहा है ये जरूर एक शिक्षक के रूप में आपको इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना है कि क्या उनमें सुधार हो रहा है इससे आपको अपनी शिक्षन पधती संसाधनों और गती विधियों का समायोजन करने में मदद मिलेगी यह आपको यह समझने में मदद करेगा कि विद्यार्थी वांचित उदेश्य की दिशा में किस प्रकार प्रगती कर रहा है और आपका शिक्षन कितना सफल है यह देखने के लिए पढ़ाते समय आपको निरंतर यह सोचना है कि विद्यार्थी में सुधार हो रहा है या नहीं इसके तीसरे पहलू पर बात करें जो की शिक्षन का बहुत ही बड़ा अवश्यक पहलू है वो है पढ़ाने के बाद शिक्षन के बाद किया जाने वाला अंकलन पुष्टी करता है कि विद्यार्तियोंने क्या सीखा है और आपको दर्शाता है कि किस ने सीखा है और किसे अभी मदद की जरूरत है बहुत ज़रूरी है ये देखना कि कितने बच्चों ने सीख लिया है क्योंकि हमारी जो कक्षा है वो अलग-लग तरह के बच्चों से भरी रहती है तो किसने सीखा है इसको भी मदद की जरूरत है इससे आप अपने शिक्षन के लक्षे को प्रभावी अंकलन कर पाएंगे अब हम अंकलन के उदेश्यों पर बात करेंगे अंकलन के उदेश्य जो हैं अंकलन उपकरन निर्धारन करने से पहले उसके हर एक उदेश्य को बहुत ही ध्यान से सोचना चाहिए क्योंकि पर्यावरन शिक्षा में उदेश्य बाकी शिक्षिनों से थोड़े से भिन रहेंगे क्योंकि पर्यावरन शिक्षा जो है ये एक तरह से दृष्टी कोन को बदलने का एक बदलने की एक शिक्षा है तो इसके उदेशियों में बच्चों में अपेक्षिद व्यवहार एवं आचरन परिवर्तन की जांच करना यह जानना कि बच्चों ने कुशलताओं, योगेताओं आदी को कितना ग्रहन किया है और बालकों और बालिकाओं की सभी कठिनाईयों का निर्धारन करना तथा उनके दोशों को जानना उपचारात्मक शिक्षा प्रदान करना भी इसका एक बहुत ही एहम उदेश्य है तो प्रिये बच्चो उपचार देना किसी को किसी की भी शिक्षन में उसको उपचार देना निदान देना जिसको हम रेमीडियल भी कहते हैं रेमीडियल टीचिंग कहते हैं उपचार आत्मक शिक्षा प्रदान करना बालकों की चहुमुखी विकास को निरंतर गती प्रदान क इससे अध्यन और अध्यापन दोनों का मापना कर हो सकता है। आंकलन द्वारा प्रयोजन शिक्षन विध्यों की उपयोगिता एवं विध्याले की समस्त क्रियाओं का अंकन करना है। अब प्रश्न ये आता है कि आंकलन उपकरनों की हमें आवश्यक्ता पढ़ी क्यों यदि हमारी एक शिक्षक शिक्षक पढ़ाने से पहले भी पढ़ाने के बाद भी और पढ़ाते समय भी सब कुछ देख रहा है तो हमें आकलन उपकरनों की अवश्यक्ता क्यों पड़ी तो प्रिये चातर चातराओ प्रभावी और सूचनात्मक आकलन में शिक्षक केई तरह की आकलन रननीतियों का इस्तेमाल करते हैं जो विध्यार्थियों को सीखने के कई अफसर देकर इस निशकर्ष पर पहुंचते हैं ध्यान दीजेगा इस बात पर केई अफसर देकर क्योंकि जो आज की शिक्षा है आज का अंकलन है वो एक अफसर पर निर्धारित नहीं किया जा सकता केई अफसर देने हैं क्योंकि ये एक सतत प्रक्रिया है तो केई अफसर देकर इस निशकर्ष पर पहुंचना है की? वे क्या जानते हैं? वे क्या समझते हैं? और वे क्या कर सकते हैं? वो कर सकते हैं. बहुत सारी ऐसी प्रतिभाएं इन बच्चों में होती हैं जो वो कर सकते हैं प्रंतु हम उनको अफसर नहीं देकर जो वो कर सकते ह उससे उनको वंचित कर देते हैं आप छात्रों को सीखने के स्थर के बारे में जानकारी धर्ज करके भी अंकलन कर सकते हैं कि वो क्या-क्या सीख सकते हैं उसकी जानकारी धर्ज करना जिसको हम information form के रूप में भी जानते हैं जब आप किसी भी उपकरन की मदद से छात्रों की सीख की गहराई के बारे में जानकारी रिकॉर्ड करते हैं तो ये सीखने का अकलन होता है इस दर्ज जानकारी के अधार पर जब आप सीखने के लिए आगे की गदिविधियों की योजना बनाते हैं तो इसे सीखने के लिए या जिसको हम उपचार भी कहते हैं और उसके लिए हम जब नई रूपरेखा बनाते हैं नई योजना बनाते हैं तो वो हमारा एक उपकरन की अवश्यकता है उपकरन का बहौत ही अवश्यक पहलू है जिसमें हमें ध्यान देने की जरूरत है अब हम उपकरन जब भी बनाते हैं इसके कुछ पद होते हैं स्टेप्स होते हैं तो अंकलन के उदेशियों का चेयन और निर्धारन करना ये इसका पहला पद है कि अंकलन के उदेशियों का चेयन करना और उसका निर्धारन करना उदेशियों का निर्धारन विशलेशन जो की विवहारगत परिवर्तन के संधर्व में जाना जाता है अंकलन प्रविधियों का चैयन करना अंकलन प्रविधियों का प्रयोग और परिणाम निकालना परिणामों की व्याख्या वो सामान्य करन करना ये मैं पदों की बात कर रही हूँ कि इस तरह से हम जब भी कोई अंकलन का तरीका सोचते हैं तो ये उसके पहले स्टेप्स होने चाहिए पद होने चाहिए अंकलन एक सतत प्रक्रिया है हम अगर इसकी प्रक्रिती की आज चर्चा करें तो अंकलन के जो स्टेप्स की हमने बात की वो क्यों करना जरूरी है क्योंकि ये एक सतत प्रक्रिया है और शिक्षन प्रक्रिया का अभिन अंग है इसका सीधा संबंद शिक्षा के उदेश्य से हो प्रिये चात्रो ये एक सतत प्रक्रिया है और पर्यावरन शिक्षा में सतत प्रक्रिया से ही हम एक बहुत ही प्रभावशाली अंकलन कर सकते हैं अंकलन का प्रमुक प्रयोजन व्यवहारगत प्रिवर्तन की दिशा प्रक्रिती एवं सतर के संबंद में निर्ने करना होता है और ये शिक्षा के उतेश्यों की प्राप्ती की सीमा का निर्धारन करने वाली एक प्रक्रिया है अब सवाल ये उठता है कि पर्यावरन शिक्षा की जब हम बात करें हैं तो अंकलन उपकरनों का चयन किस तरह से किया जाए क्या चीज़ें ध्यान में रखी जाएं कि हमने ये चयन ये उपकरन हमने इस बच्चे पर अभी हमने प्रियोग करना है तो कोई भी उपकरन प्रियोग करने से पहले प्रिये चात्रों ध्यान दें कि उपकरन जो है वो वैध्य होना चाहिए वैध्यता जिस उदेशे का अंकलन करना हो उस उदेशे का अंकलन हो जाए तो समझे वो उपकरन वैध्य है विश्वस्नियता का अर्थ है विश्वास का पात्र अर्थात जब आपको अंकों का बदलाव ना हो और दोबारा चेक करने पर भी अंक समान रहें तो जो आपने उपकरन प्रयोग किया था वो विश्वस्निये है वस्तुनिष्ट प्रश्ण विश्वसनिये होते हैं निभन्त वाले जो प्रश्ण होते हैं वो कहीं न कहीं थोड़ा सा उनके ओपर हम कह सकते हैं कि विश्वसनिये नहीं होते हैं वस्तु निष्ठता जब भी हम अंकलन के उपकरन को चेयन करते हैं तो वस्तु निष्ठता का ध्यान अखना बहुत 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 जरूरी हो जाता है क्योंकि अंकलन पक्षपात रहित होना ही चाहिए वस्तु निष्ठता में प्रश्ण का अर्थ सपष्ट होता है और उसमे कोई भी भ्रांती नहीं होती है इसका अगला जो ध्यान देने के लिए बहुत मुहत्वपुन बिंदू है वो है व्यापकता अंकलन का क्षेत्र व्यापक होता है अर्थात गहराई में अंकलन करते समय किसी भी विश्य की गहराई से प्रश्न पूछना बहुत ही आवश्यक है एक शिक्षक के लिए उपयोगीता अच्छा अंकलन हमेशा जीवन के लिए उपयोगी होता है प्रिये चातरों अगर हम ध्यान दें तो जो शिक्षा का मुख्यध दे है वो है उपयोगीता वो शिक्षा किसी काम की नहीं होती जिसमें उपयोगीता ना हो तो कोई भी शिक् अंकलन में बच्चों के विभेद कर सकने की क्षमता होनी चाहिए जिससे की अंकलन की निश्पक्षता बनी रहे। विशेश उदेशे को सपष्ट करना बहुत जुरूरी है कि हम जब भी अंकलन करने के लिए किसी भी अंकलन उपकरन को उपयोग करें तो उसका विशेश उदेशे हमीश़ ध्यान में रखें सबसे उपयोख्थ आंकलन तक्नीक चुनना और क्योंकि हर बच्चा अलग है, हर बच्चा अलग काम कर रहा है, हर बच्चे में अलग तरह की प्रतिभाएं चूपी हैं तो इसलिए सबसे ध्यान में रखने की चीज यह है, सबसे उप्युक्त आंकलन तकनीक चुनना बहुत ही जुरूरी हो जाता है क्योंकि बच्चे भिन-भिन हैं, कोई भी कक्षा में एक बच्चा दूसरे के समान नहीं है, तो आंकलन तकनीक भी समान कैसे हो सकती है अब उपकरन विक्सित करने के कुछ मूलफूत कदम हैं जिस पे हम चर्चा करेंगे एक प्रसंगिक उपकरन तयार करना, ये बहुत ध्यान में रखने की जरूरत है एक प्रसंगिक उपकरन को तयार करना, वैध्य, विश्वस्निय और लचीला बनाने के लिए उपकरन का अनूलेखन करना जरूरी ध्यान दें कि एक जो उपकरन है आपका वैद्य है विश्वस्निय है और लचीला फ्लेक्सिबल फ्लेक्सिबिलिटी और लचीला पन जो है उपकरन तयार करते समय जरूर ध्यान में रखें क्योंकि के बार एक ही उपकरन हर बच्चे पर सही नहीं बैठता है अकलन उपकरन के कुछ महत्वपून केंदरबिंदू हैं उपकरन को शिक्षन सीखने की समगरी से मेल खाना चाहिए टेस्ट मानिय, विश्वसनिय और संतुलिथ होना चाहिए सरल अवधारनाओं से शुरू करें और ये बहुत लंबा भी ना हो और बहुत छोटा भी ना हो और जरूर याद रखें सरल अवधारनाओं से शुरू करें कोई भी उपकरन जो है, कोई भी अंकलन उपकरन है उसको शुरुआत में सरल अवधारना ही होनी चाहिए और ये बहुत लंबा और बहुत छोटा नहीं हो, इस बात का खास धयानक है समय बध्यता, बहुत ज़रूरी है समय बध्योना जैसे हमारे true-false questions होते हैं, सत्ते जूटे जिसको हम परिक्षन करते हैं उसके लिए आधा minute प्रती item और जो बहुत विकल्पी होते हैं, multiple choice questions उसके लिए एक minute प्रती item जो है, वो आप दे सकते हैं एक छोटा उत्र जिसमें बहुत छोटे very short answers होते हैं तो उसके लिए 2 minute, एक सिमित निबंध प्रश्न के लिए 10 या 15 minute और एक व्यापक निबंध प्रश्न के लिए लगभग 30 minute का समय जो है, वो हम अपने बच्चों को दे सकते हैं अब मैं आपके साथ चर्चा करना चाहूंगी, अंकलन की विधियां क्या हैं? किस-किस तरह से हम इनका अंकलन कर सकते हैं? तो सबसे पहले जो विधि है, वो है मनोवेग्यानिक परिक्षन, psychological testing ये व्यक्ति की मानसिक तथा व्यवारात्मक विशेश्ताओं का वस्तुनिष्ट और मानवी कृत मापक होता है कि किसी भी बच्चे में क्या-क्या उसके अंदर मनोवेग्यानिक प्रदिभाएं चुपी हैं, क्या उसकी कमजोरियां हैं, ये सब हम मनोवेग्यानिक परिक्षन के दुवारा पता लगा सकते हैं साक्षातकार साक्षातकार की विधी में परिक्षन करता आदमी से बातचीत करके सूचनाय एकत्रित करता है उधारन के लिए एक विक्रेता घर घर जाकर किसी विशिष्ट उत्पात की उपयोगिता के संबंध में सर्वेक्षन करता है व्यक्ति अध्यन जिसको हम केस्टेडी के रूप में भी जानते हैं इस विधी में किसी आदमी के मनोवेग्यानिक गुनों तथा मनोसामाजिक और भोतिक परियावरन के संबंध में मनोवेग्यानिक इतिहास आदि की ग्यानता का अध्यन किया जा सकता है प्रेक्षन जिसको हम अवलोकन भी कहते हैं इसमें व्यक्ति की स्वाभाविक दशा में घटित होने वाली ताक्षनिक व्यवहारगत घटनाओं तथा व्यवस्थित संगठित तथा वस्तोनिष्ठ धंक से अभी लेखों पर तयार कर सकते हैं और यह जो अवलोकन की प्रक्रिया है यह परियावरन शिक्षा में बहुत ही जरूरी हो जाती है क्योंकि परियावरन शिक्षा जो है परियावरन शिक्षा अवलोकन के द्वारा बहुत ही अच्छी तरह से उसका अकलन हम कर सकते हैं हमने, हमारा क्या उदेश्य था हमने क्या पाना था और हम कितना पा चुके हैं बच्चों को और कितनी जरूरत है आत्म प्रतिवेदन सेल्फ रिपोर्ट यह बहुत जरूरी है क्योंकि जितना हम बच्चों को खुद से काम करने के लिए प्रेरित करेंगे बच्चों का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, नैतिक, मनोविग्यानिक अभिलेक तयार करना घटना वृत स्कूल में घटित होने वाली घटनाएं, दैनी घटनाएं इन सब का विवरन, पर्यावरन शिक्षा में बहुत ही अवश्यक है क्योंकि कई बार ऐसा हम देखते हैं, प्रिये चात्रों की बच्चा कहीं जा रहा है वो किसी चीज़ का वलोकन करता है और जब वो वापस आकर, स्कूल आकर या घर आकर उस पूरी घटना को विस्तार से अपने शब्दों में लिखता है और उन घटनाओं में किस चात्र की क्या उपलब्धी हुई है इस बात का विवरन हम बच्चों को देकर उनकी उपलब्धियों को मापने में बहुत ही सहाइक होता है निर्धारन मापनी, रेटिंग स्केल, जिसमें की हम बच्चों को ग्रेड देते हैं अच्छा, बहुत अच्छा या कम अच्छा इस तरह से बहुत सारी रेटिंग स्केल्स होते हैं, निर्धारन मापनियां होती हैं जिसके द्वारा हम बच्चों की योगिता वो उपलब्धी को इस तरह जाचते हैं कि वह किस तरकी है और उसे आगे कितनी जरूरत है चिखाने की या करने की इससे ही को आगे बढ़ाते हुए हम एक और विधी जो की बहुत ही बहुत ही अवश्यक और बहुत ही महतपूर्ण विधी है, वह है पोर्टफोलियो समय की एक निश्चित अध्धी में विध्यार्थियों द्वारा किये गे कारें का संग रह परियावरन शीक्षा में विध्यार्थी बहुत सी ऐसी वस्तुएं एकतरित करते हैं जिसको की वो पोर्टफोलियों में लगा कर अपनी प्रतिभाओं को अपने अंदर छुपी भावनाओं को उजागर कर सकते हैं यह रोजमरा के कारें भी हो सकते हैं या शिक्षार्थी के कारें के उत्कृष्ट नमूने भी हो सकते हैं उधारन के लिए बच्चों के प्रकृती संग्रह कार्मिक प्रगती का रिकॉर्ड रखना अब यह सब जब हमने इनकी बात की, जो विधियां हैं उनकी बात की, यह सारी के सारी विधियां जो हैं, यह क्या हैं, किसके ऊपर निरभर करती हैं, हमारी सतत और continuous assessment जो की तीन प्रकार से होती हैं, लिखित, मोखिक और प्रदर्शन तो जब हम मौखिक की बात करते हैं तो ये चात्रों को सीधे शिक्षक के सवालों के जवाब देने या तैयार बयान रिपोर्ट पेश करने की अनुमती देता है पर्यावरन शिक्षा के वेवारिक भाग के लिए ये एक बहुत ही अच्छा पूरक परिक्षन हो सकता है मौखिक जो हमने तकनीक की बात की वो अब मौखिक तकनीक जो है वो बहुत से उसके बहुत से स्वरूप हो सकते हैं प्रिया चात्रों जिसमें की बहस डिबेट बहुत ही एहम है जिसमें मौखिक प्रशन है औरल क्वेशन्स है प्रशनोत्री है चर्चा है डिसकॉशन है तो ये सब हमारी मोखिक तक्नीके हैं जिसके द्वरा हम चातर चातरों को बहुत ही अच्छे से जिनका आकलन कर सकते हैं अब अगर हम बात करते हैं लिखित तक्नीकों की तो ये ऐसी तक्नीके हैं जिसमें चातरों को स्वियम प्रश्णों परिस्थितियों के उत्तर देने के बहुत अलग लग तरह से डिपेंड करेगा कि आप किस तरह की बद्धती किस तरह की जो तकनीक है उसको यूज करते हैं इसके आगे बहुत ही इंपोर्टेंट जो है परियावरन शिक्षा में वह है परफॉर्मेंस टेस्ट जिसको हम प्रदर्शन जांच भी कहते हैं प्रदर प्रदर्शन जांच है यह बहुत जरूरी है और बहुत ही अभिन अंग है परियावरन शिक्षा का अवलोकन मैंने पहले भी बात की अवलोकन जो है परियावरन शिक्षा में बहुत एहम भूमिका निभाता है और अवलोकन के द्वरा हम बहुत ही अच्छा आकलन एक बच्चे का कर सकते हैं उधारन के लिए उसकी आदतें और परियावरन के प्रती द्रिश्टी कौन, स्वतंतर रूप के साथ ही सहयोगी रूप से काम करने की योगेता, कक्षा में विविधता का उत्तर देना और विचारों और समझ का विकास तो साराश में मैं यही कहना चाहूंगी कि आज के इस सत्र में हमारी इस चर्चा से यह स्पष्ट हुआ है कि वर्तमान विद्याली शिक्षन अंकलन विवस्था में वियापक सुधारों की जरूरत है बहुत जरूरी है कि हम अपने अकलन तकनीकों का सुधार करें अंकलन की प्रक्रिया कक्षाओं में चल रही सीखने सीखाने की ही एक प्रक्रिया है और अंकलन के वही तरीके अच्छे होते हैं जो बच्चों को सीखने की गती और सीखाने के तरीकों के अनुरूप होते हैं तो इसी के साथ dear learners मैं आपका धन्यवाद दूंगी और हम इस सत्र को आज यहीं समाप्त करते हैं धन्यवाद